दोस्तो आज की वीडियों हम बात करेंगे फॉन लॉक्ट, फॉन की प्राइवेसी ऐन फॉन को चोरी होने से कैसे बचा सकते हैं दोस्तो हम एक एक ऐसी ट्रिक के बारे में आपको आज बताएंगे जिसका आप यूज करते हैं आपका फॉन चोरी भी हो जाता है तब भी आप आसानी से पता लगा सकने कि आपका फॉन किसे ने चुराया है और इसके साथ-साथ फॉन के लॉग के लिए हम काफ इक इस वीडियो बताने वाले है इसलिए वीडियो बहुत जाता इंट्रेस्टिंग होने वाली है वीडियो में एंट तक बन रहे हैं बिल्कुल भी इसके ना करें और यदि आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि इस चैनल पर टेक्स रेलेटेट सबी समस्याओं को समाधान मिलता रहता है ताइम की वाली को समस्क हो वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट और चलते हैं अपनी मॉआल स्क्रीन की तरफ दोस्तों माच चुके हैं अपने मॉआल स्क्रीन पर आने वाद आप एक अप्लिकसिन को यूज करना बला हूँ अब इस एपली के समय मैं इसमें कोई भी पैटर्न मेरे मुवाइल है मेरे फॉन किसी के हाथ में चला जाता है और वह पैटर्न कही बार गलत डाल देता है एक बार दो गलत डाल देता है तो होता क्या है यह अपने फ्रेंट कैमरे से उसके फोटो क्लिक कर लेगा औ इस तरह से आपको फोटो मिल जाए आप चाहो आपका होगी आप तो यह तो फोन में फोटो है मेरे पास कैसे ही तो आप यहां तरह थी लाइन पर जाने के बाद आप सेटिंग में जाएगे सेटिंग मों जाने पाद एक option मिल जाएगा आपको Google Drive backup इस पर backup पे क्लिक करके में आपको बताता हूँ जैसे आपके आपके घर में कोई आपका फॉन ले लेता है और गलती से आपका फ्रेंड से के लिए आपका फैमिली मेमर्स के बास फॉन चला जाता है और उनको आपका पता पता चल जाता है तो आप यहां से पता लगा सकते हैं कि आपका फॉन краill lock से तो अब यहां से पता लगा सकते है एंड थारी शीजस में बताता हूं तो इसमें और चेंज कर सकते हैं तो ज़ादा इंट्रेस्टिंग cycling आप इसको यूज करें अपने फॉन को सेफ करें इस ट्रिक का यूज करके दोस्तो कैसी लगी ए ट्रिक हमाने करके जरूबत है और दोस्तो यह वीडियो ज़रा से भी हैल्प थाबित हुई आपके लिए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नबुले और दोस्तों यदि आ संपर करना चाहते हैं तो आप हमसे इस्टाग्राम पर संपर कर सकते हैं मिलते कोई और इंट्रेस्टिंग वीडियो मां तब तक क्लिए बाइबाइबाइबाइब टेक क्या जय हिन जय वारत